Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली, क्योंकि आज की वीडियो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Vivo V23 Pro 5G के फ़ोन में नेविगेशन बटन को चेंज कैसे करेंगे। यहाँ पे Back Button को चेंज कर सकते हैं, अगर इसको हाइड करना चाहते हैं हाइड भी कर सकते हैं और साइड से भी Back Button सेट कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यानी कि नीचे आना है। यहाँ पे जब आप लोग नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिस्टम नेविगेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं अपने सेटिंग में। सिस्टम नेविगेशन पर आप लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे नेविगेशन कीज है सबसे पहला ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तमाम नेविगेशन कीज है। जो भी कीज आप लोग अगर सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से आप लोग सेट कर सकते हैं कोई भी नेविगेशन कीज। यहाँ पे जो भी आप लोगों को पसंद आ रहा है, लेआउट वगैरह जो भी आपको पसंद आ रहा है यहाँ से चूज कर लीजिए। इसके बाद नेविगेशन गेचर का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। सबसे पहली बार आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हाईवे ट्राइब का ऑप्शन दिखाई देगा। हाईवे ट्राई के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ डेमो दिखाएगा, यानी कि नेविगेशन बटन का यूज कैसे करना है, जो गेचर लगाएंगे उसका यूज कैसे करना है, यहाँ पे डेमो दिखा रहे, डेमो को हम पास कर लेते हैं। इसके बाद अगर फिर से नेविगेशन गेचर पर हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे adjust the gesture operation layout का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपली आप लोगों को यहाँ से सेट कर सकते हैं गेचर किस तरीके से आप लोग यूज करना चाहते हैं। इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। सबसे पहला है स्वीप साइडवे, इस पर आप लोग क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे साइड में स्लाइड करके आप बैक आ सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं मैं राइट साइड स्लाइड कर रहा हूँ फिर भी बैक आ रहा हूँ। यहाँ पे लेफ्ट साइड स्लाइड करूँगा तो फिर भी मैं आप लोगों के सामने यहाँ दिखा दे रहा हूँ, बैक आ जाता हूँ। इसके बाद यहाँ से बीच में से अगर जो ऊपर की तरफ जो ले जा कर के मेनू बटन को होल्ड करेंगे, यहाँ पे हमारा मेनू बटन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और सिर्फ अगर आप एक बार जो बीच में से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप अपने होम टाइम पर आ जाएंगे। अब इसके बाद है स्वीप अप का ऑप्शन, चलिए इसका भी यूज आप लोगों को दिखा दे। इसका यूज बहुत ही सिंपल है। स्वीप अप पर आप लोग क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे राइट साइड से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो बैक आ जाएंगे। यहाँ पे जो है लेफ्ट साइड से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपका मेनू बटन खुल जाएगा और बीच में से ऊपर की तरफ सिर्फ एक बार स्लाइड कर देंगे तो आप अपने होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो इस तरीके से नेविगेशन गेचर का यूज कर पाएंगे और यहाँ पे Back Button भी हाइड हो जाती है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।